कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू के द्वारा एचपीसीए मामले पर सांसद अनुराग ठाकुर को आड़े हाथों लेने पर राजनीति गर्मा गई है और देहरा दौरे के दौरान सुक्खू के एचपीसीए को केवल मौज मस्ती के अड्डे के बयान पर सांसद अनुराग ठाकुर ने पलटवार किया। हमीरपुर में सांसद अनुराग ठाकुर ने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा कि रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया, क्योंकि कांग्रेस पार्टी एचपीसीए के मुद्दे पर न सिर्फ जनता में बल्कि कोर्ट में भी मुँह की खानी पड़ी है।
मुझे लगता है रस्सी जल गई पर बल नहीं गया। कांग्रेस की ये हालत है, जिस रास्ते पे चल के वीरभद्र सिंह जी को अपने हाथ जलाने पड़े। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने कांग्रेस की सरकारों को लताड़ भी लगाई, निर्णय भी एचपीसीए के पक्ष में आए और ये भी स्पष्ट तौर पर कहा गया कि किस तरह से भेदभाव करके राजनीतिक द्वेष के साथ हम लोगों पर मुकदमे दर्ज किए गए थे। हिमाचल जहाँ पर कोई खेल मैदान नहीं होता था, वहाँ दुनिया का सबसे खूबसूरत मैदान भी बना, बड़े आयोजन भी हुए, सैकड़ों लोगों को रोजगार, स्वरोजगार के अवसर मिले और अर्थव्यवस्था हिमाचल प्रदेश की, विशेष तौर पर जिला कांगड़ा, ऊना, हमीरपुर में अगर बड़ा फर्क पड़ा है तो हिमाचल प्रदेश क्रिकेट संघ का उसमें एक बहुत बड़ा योगदान है। कांग्रेस के लोग नशे को बढ़ावा देते रहे, हम खेलों को बढ़ावा देते हैं। कांग्रेस ने नशे की बोतल और चिट्टा दी, हमने वॉलीबॉल, फुटबॉल, क्रिकेट की बॉल दी। प्रदेश की जनता को देखना है, नशे वाले या खेल वाले। ये तो
एचपीसीए अध्यक्ष एवं सांसद अनुराग ठाकुर ने कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष सुखविंदर सिंह सुक्खू को नसीहत देते हुए कहा कि बयानबाजी करने से पहले सोच समझ लिया करें। उन्होंने आरोप लगाया है कि कांग्रेस ने नशे को बढ़ावा दिया है तो बीजेपी ने खेलों को। उन्होंने कहा कि अब आगामी चुनावों में प्रदेश की जनता तय करेगी कि नशे वाले चाहिए या फिर खेल वाले।
में लाए, हमने खेलों को बढ़ावा देने का काम किया है। इनमें से कांग्रेस का एक भी नेता सत्तर साल में एक उदाहरण बताए कि उसने खेल के लिए किया क्या है। चाहे वो वीरभद्र जी हों, वो अपने जिला शिमला में तो एक स्टेडियम नहीं बना पाए, मैंने वहाँ दो बनाए। हमने बगैर जिला जाति धर्म देखे खेलों का विकास किया है। कांग्रेस को अगर अभी भी समझ नहीं आई तो मुझे लगता है अभी और मार खाने की इनकी ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह से चुनाव हारे हैं, जिस तरह से मार चुनावों में पड़ी है, ये अगले लोकसभा चुनाव में भी पड़ेगी।
वहीं देहरा में सेंट्रल यूनिवर्सिटी विवाद पर सांसद अनुराग ठाकुर ने सुक्खू और पूर्व कांग्रेस सरकार को दोषी ठहराते हुए कहा कि कामों को लटकाने का कार्य पूर्व कांग्रेस सरकार ने किया है, जबकि बीजेपी सरकार ने सत्ता में आते ही न सिर्फ एनओसी दिलवाई है तो मेडिकल कॉलेज को भी शुरू करवाया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस में आपसी गुटबाजी और सुक्खू वीरभद्र सिंह को लताड़ते हैं और वीरभद्र सिंह सुक्खू को लताड़ते हैं, जो कि जनता जान चुकी है।
ने कहा ना ये मुझे लगता है सुक्खू जी को पढ़ने की आदत नहीं है, ज्ञान कम है, हवा में बातें करते हैं। वीरभद्र जी से उनकी लड़ाई के कारण हमीरपुर को खामियाजा भुगतना पड़ा। मेडिकल कॉलेज चार साल तक जमीन कांग्रेस की सरकार ने नहीं दी, हमने चार महीने के अंदर मेडिकल कॉलेज क्लासें भी शुरू कर दी, मेडिकल कॉलेज के निर्माण के लिए शिलान्यास कर दिया, 400 बिस्तर का अस्पताल हमीरपुर में बनाने की शुरुआत कर दी। ये कांग्रेस ने रोके थे। पांच साल केंद्रीय विश्वविद्यालय देहरा के लिए साइन और परमिशन कांग्रेस की सरकार ने नहीं दिया। कांग्रेस वहां पर राजनीति करती रही, धड़ों में कांग्रेस बटी थी और उसी तरह से जिला कांगड़ों को भी बांटने का प्रयास किया। इन्होंने बिलासपुर के हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज पे भी पांच साल रोक लगाकर रखी, लेकिन जैसे ही हमारी सरकारें बनी धड़ल्ले के साथ एनओसी भी हो गए और काम भी शुरू हो गया। कांग्रेस को आईना दिखाने की जरूरत है। पांच साल तक हजारों करोड़ रोक कर रखे कांग्रेस ने, हजारों लोगों की नौकरियां स्वरोजगार के अवसर रोके कांग्रेस ने, नशा बढ़ाया कांग्रेस ने। अब कांग्रेस उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये चलेगा नहीं सुक्खू जी। ये आप अपनी पार्टी के अंदर वीरभद्र जी को लताड़ सकते हो, वीरभद्र जी आपको लताड़ सकते हैं। आम जनता बहुत जागरूक है।